हलो गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल परमी ब्यूटी वर्ट तो कैसे हैं आप सब लोग आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्त और मस्त होंगे आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ नोज हेयर कटिंग का प्रोसीजर और साथ में हम शेयर करेंगे upper lips waxing किस तरीके से करते हैं guys इनकी nose में ज़्यादा hairs नहीं हैं पर कुछ hairs ऐसे हैं जो बाहर की side visible होते हैं इसलिए इन्होंने nose hair cutting करवाई है और guys अगर आप मेरे channel पर first time visit कर रहे हैं तो आपको nose hair cuttings related, nose hair waxings related and nose massage related काफ़ी सारी videos मिल जाएंगी और मैंने other topics related भी अपने channel पर videos upload कर रखी हैं जैसे full hand waxing, full leg waxing tummy की waxing, facial, threading पालर में जो भी काम होता है उन सब topics related मैंने अपने channel पर videos upload कर रखी हैं तो please मेरे channel पर visit करें और guys अगर आपको मेरे channel की video useful, interesting and knowledgeful लगे तो video को like करें, share करें साथ में channel को subscribe भी कर दें and bell icon को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली latest video की notification आपको time to time मिलती रहे guys nose hair आपके अगर जादा है यानि अगर आपके nose में काफी सारे hairs हैं और आप उन्हें remove करवाना चाहते हैं तो nose hair cutting से proper तरीके से hair remove नहीं होते, केवल हलके-फुलके cut जाते हैं जिससे nose clean लगने लगती है पर अगर आपको लग रहा है कि nose में काफी सारे hairs हैं तो ऐसे में आपको nose hair waxing करवानी पड़ेगी पर अगर कम hairs हैं को अच्छे से hold करना है और scissor का use करते हुए hair cut करनी हैं यहासा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है Galiz आपने इस बात का ध्यान देना है कि proper तरीके से आपने किसी टॉर्च तकी आपको एब पुल्फ़ तराइब पर तरीके से विजिबल हो और आप अच्छे तरीके से यर कट कर पाएँ अगर आप बिना रोशनी के अच्छे तरीके से hair cut करने की सोचेंगे तो नहीं हो पाएंगे तो ऐसे में client की skin पर cut भी लग सकता है, scissor भी लग सकती है तो proper आप रोशनी करें तभी आपने nose hair cutting करनी है और client जितने hair बोलता है आपने उतने ही hair cut करने है क्योंकि अगर हलके फुल के hair बाहर की side है तो केवल उनी को remove करें अगर client की permission होती है तो आपने सारे hair cut करने है otherwise जितने client बोले उतने ही आप hair cut करें nose hair cutting से कोई problem नहीं होती पर अगर वे nose के hair बाहर निकले हुए दिखाई देते हैं तो client को अच्छे नहीं लगते इसलिए मेरे channel पर nose hair cutting से related and nose hair waxing से related videos upload की जाती है क्योंकि लोग करवाते हैं अगर कोई करवाता है तभी videos upload की जाती है और guys मेरे channel पर काफी सारे subscribers भी topics related video देखते हैं तो इसलिए especially मैं इस video को shoot भी कर लेती हूँ अब हम share करने जा रहे हैं अपर lips waxing का procedure देखे कितने सारे hairs हैं मेरे client के अपर lips पर और nose hair cutting तो इस बार करवाई थी पर यह अपर lips waxing की video इनके last time की है तो हमने इसको भीच में add on कर दिया ताकि two topics से related video बन जाए तो देखे कितने सारे hairs हैं wax मैंने जो यूज की है वह भी बताऊंगी अपर lips waxing करते समय आपने किन-किन बातों का ध्यान रखना है यह भी share किया जाएगा guys wax मैंने यूज की है Rika की white chocolate wax सभी parlor में mostly इसी wax का यूज करते हैं यह wax जो होती है काफी hard होती है सारे के सारे hairs remove कर देती है तो इसलिए इस wax का यूज करते समय आपने ध्यान देना है कि आपने पहले pre waxing gel लगाना है जो कि मैंने पहले ही लगा दिया था और अब मैं cut कर रही हूं strips को Rika की waxing strip यूज की है मैंने क्योंकि जब हम face पर wax करते हैं अगर हम ऐसी strip का यूज करते हैं पहले मैं simple wax की पट्टी यूज करती थी पर उससे इतनी finishing नहीं आती थी जितनी इससे आती है और इससे pain भी कम होता है जो कि मुझे client ने बताया है तो इसलिए मैं आपको बता रही हूं अगर आपके पास भी कोई ऐसे client आते हैं जो face waxing वगारा करते हैं opposite direction में waxing strip को pull कर देना है client को भी थोड़ी सी skin tight करने के लिए बोलना है देखे कितने easy तरीके से इनके सारे के सारे hairs remove हो चुके हैं और guys मेरे client के hairs काफी hard थे जो कि बहुत easily remove हो गए अगर किसी के काफी soft hairs हैं तो अगर sensitive skin है तो आप Rika की green apple wax का use करें और अगर आपको लगता है किसी की over sensitive skin है तो आपने use करनी है Rika की Brazilian peel of wax क्योंकि अगर आप इस wax का use normal skin के इलावा किसी ऐसी skin पर करते हैं जिनकी skin काफी sensitive है तो ऐसे में client की skin peel हो सकती है और मेरे client की skin normal है इसलिए मैंने इस wax का use किया है पर इस wax का use करते समय आपने ध्यान देना है sensitive skin पर नहीं करेंगे pimples वाली skin पर नहीं करेंगे क्योंकि यह है उस ऐसी skin के लिए safe नहीं है जिनकी skin healthy है wax को बरदाश कर सकती है जो पहले wax करवाते रहते हैं तो उनकी ही आपने white chocolate wax यूज करनी है तो आपने रिका wax पर कभी भी पानी का use नहीं करना after use में आपने यूज करना है coconut oil का और बहुत अच्छे तरीके से massage दे देनी है guys रिका wax को यूज करने से हमारी skin के unwanted hairs तो remove होते ही है skin की tanning बहुत अच्छे तरीके से remove हो जाती है skin के dead cells बहुत अच्छे तरीके से remove हो जाते है और जो hair आते हैं काफी soft and smooth आते हैं काफी late आते हैं तो बहुत सारे benefit है रिका wax के अगर आप किसी अच्छी wax के बारे में सोच रहे हैं तो रिका wax का use करें thanks for watching तो मिलते हैं आपसे next वीडियो में okay take care bye bye